देवलापार थाना क्षेत्र के बेलदा बाजार हिवरा मार्ग के बेलदा नाले में शनिवार रविवार की दरमियानी रात अज्ञात आरोपियों ने युवक की हत्या कर शव फेंक दिया था। सुबह कुछ युवकों को नाले के अंदर एक व्यक्ति खून से लथपथ अचेत अवस्था में पड़ा दिखाई दिया।
देवलापार थाना क्षेत्र के बेलदा बाजार हिवरा मार्ग के बेलदा नाले में शनिवार रविवार की दरमियानी रात अज्ञात आरोपियों ने युवक की हत्या कर शव फेंक दिया। रविवार सुबह नाला किनारे शौच करने गए कुछ युवकों को नाले के अंदर एक व्यक्ति खून से लथपथ अचेत अवस्था में पड़ा ही दिखाई दिया। युवकों ने इसकी जानकारी ग्रामीणों को दी, जिसके बाद गांव के कुछ लोग घटनास्थल पर पहुंचे और देवलापार पुलिस को घटना की जानकारी दी। पुलिस ने घटनास्थल पर पहुंचकर जांच पड़ताल व पंचनामा कर मृतक को देवलापार के सरकारी अस्पताल में लाया गया। घटना की आसपास के गांव में मोबाइल, व्हाट्सएप और अन्य लोगों के माध्यम से जानकारी पहुंची। ये जानकारी मृतक के भतीजे अखिलेश ने भी देखा। उसने अपने पिता नरेश खंडाते को बताया कि मोबाइल पर चाचा रमेश मायाराम का वीडियो आ रहा है, चेहरे पर मार है और फिर नरेश ने घटना की जानकारी निकाली और बेलदा की ओर रवाना हुए। बेलदा पहुंचने पर नरेश ने मृतक की शिनाख्त छोटे भाई रमेश खंडाते के रूप में की। पुलिस ने घटनास्थल पर पहुंचकर नरेश से चर्चा कर नरेश को अपने साथ देवलापार के सरकारी अस्पताल में लेकर पहुंचे। मृतक को देखते ही नरेश ने मृतक उसका छोटा भाई रमेश खंडाते उम्र बयालीस वर्ष होने की पुष्टि की है। पोस्टमार्टम के बाद शव परिजन को सौंप दिया गया है। फरियादी नरेश मयाराम खंडाते उम्र सैंतालीस वर्ष निवासी अकोला पोस्ट हिवरा रामटेक निवासी ने पुलिस को बताया कि मेरा भाई बाजार हिवरा के विजय जनबंधु के होटल में आचार्य के काम से जाता था। रोजाना उसे सुबह लेने होटल के मालिक का बेटा रिंकू जनबंधु लेने आता था और कभी कभार रात में छोड़ने भी जाता था। कई बार रमेश अपने किसी जान पहचान वाले के साथ घर चला जाता था। रविवार को सुबह नरेश ने अपने भतीजे को पूछा कि तेरे पापा घर पर है क्या, तो भतीजे ने बताया कि पापा रात से घर पर नहीं है। कुछ समय बाद करीब नौ से साढ़े नौ बजे के दौरान मोबाइल पर घटना के बारे में पता चला। नरेश ने पुलिस को बताया कि छोटे भाई मृतक रमेश की पत्नी का राजेश कोकाडे के पिता से करीब एक डेढ़ साल पहले झगड़ा हुआ था, उसी पर संदेह व्यक्त किया है। KESARI UJALA NEWS के लिए देवलापार से शरद गुप्ता की रिपोर्ट।